नमस्कार, Evergreen Nuskhe में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Onion hair oil. तो चलिए दोस्तों, प्याज का तेल यानी Onion oil बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, प्याज का तेल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के प्याज और साथ में मैंने यहाँ पर लिए हैं पाँच से छः करीब लहसुन की कलियाँ। ये आपको ज़रूर लेनी है प्याज के साथ। दोस्तों, अगर आपके बाल झड़ते बहुत है, बालों में जरा सा हाथ लगाने पर या कंघी करने पर या फिर शैम्पू करने पर आपके ढेरों बाल निकलते हैं, काफ़ी परेशान है अपने झड़ते बालों को लेकर, कई सारी रेमेडी ट्राई कर चुके हैं, तो दोस्तों एक बार इस रेमेडी को ट्राई करके जरूर देखिए, क्योंकि ये रेमेडी hair fall को रोकने के लिए सबसे बेस्ट रेमेडी है। ये एक ऐसी दवा है बालों के लिए जो आपके hair fall को यानी बालों का झड़ना तुरंत रोक देती है, जिससे आपके बालों की ग्रोथ तेजी से होती है। और यहाँ तक कि अगर आप अपने गंजेपन से परेशान हैं, मतलब कि अगर आपके सिर के किसी हिस्से में बाल नहीं है, तो आप इस रेमेडी को पंद्रह दिन लगातार रोज रात को सोने से पहले अपने बालों में जड़ों में अच्छे से लगाएं। आप कुछ ही दिनों में इसके चमत्कारी फायदे आप खुद महसूस करोगे। मैं इसलिए इसे इतने कॉन्फिडेंस के साथ कह रही हूँ क्योंकि ये हमारी बहुत ही आजमाई हुई आयुर्वेदिक रेमेडी है, आजमाई हुई दवा है जो आपके बालों को तेजी से घना उन्हें हेल्दी बनाती है। ध्यान देने वाली बात यह है, आपको इसे नियमित रूप से अपने बालों में लगाते रहना। तो सबसे पहले दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए, इस Onion hair oil को बनाने के लिए हम इस प्याज को छील लेंगे। तो तीनों प्याज को मैं इसे छील लेती हूँ सबसे पहले। तो दोस्तों, ये जो रेमेडी है ये गंजापन, डैंड्रफ, बालों का झड़ना, पतले बाल जो होते हैं झाड़ू जैसे, जिसे रूखे सूखे से होते हैं, छोटे बाल होते हैं, अगर छोटे बालों की आपको समस्या है या दो मुँहे बाल हैं या सफ़ेद बालों से आप परेशान हैं, तो ये उन सब के लिए रामबाण नुस्खा है। दोस्तों, अगर आप प्याज का तेल अपने बालों में नियमित रूप से लगाते हैं तो इससे आपके स्कैल्प को काफ़ी सारा पोषण मिलता है जो आपके स्कैल्प को चाहिए होता है। ये आपके स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को सुधारता है, जिससे आपके बाल तेजी से घने और मजबूत बनते हैं। इसलिए दोस्तों, अगर हम घरेलू उपाय की बात करते हैं तो प्याज को सबसे बेस्ट माना जाता है। प्याज के रस को चाहे अपने बालों में ऐसे ही लगा लो या फिर इसको आप शैम्पू में मिलाकर लगा लो, जिसकी रेमेडी मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप जाके चेकआउट कर लीजिए। या फिर आप इस तरीके से प्योर Onion oil बनाकर अपने बालों में लगा लो, स्टोर करके रख लो इस तेल को, काफी टाइम चल जाता है। दोस्तों, प्याज को लगातार पीस कर लगाना हर कोई इतना नहीं कर पाता है, तो प्योर Onion oil आप इस तरह से बनाकर बालों में लगा सकते हैं। काफी बढ़िया इफेक्टिव रेमेडी, बालों में बहुत जल्द और बढ़िया रिजल्ट मिलते हैं। मात्र पंद्रह दिनों में आप इसका फर्क देखेंगे अपने बालों में। तो इसलिए दोस्तों, किसी न किसी रूप में आपको प्याज का रस अपने बाल में ज़रूर लगाना चाहिए। तो हमने यहाँ पे प्याज को छील लिया है और जैसे हमने प्याज को छिला है, ठीक हम उसी तरीके से लहसुन को भी फटाफट से छील लेते हैं। दोस्तों, बैक्टीरिया सिर की त्वचा को खराब करते हैं, जिससे कि बालों का झड़ना शुरू हो जाता है और बालों का बढ़ना भी रुक जाता है। तो लहसुन में एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जो इन बैक्टीरिया को मारने में काफ़ी मदद करते हैं। लहसुन में कोलेजन होता है जो बालों को लंबा करने में हेल्प करता है। इसलिए दोस्तों, अगर आप छोटे बालों से परेशान हैं, बालों को लंबा करना चाहते हैं, तो आप प्याज का जब तेल बनाएं तो उसमें लहसुन ज़रूर ऐड करें। इसलिए मैंने कहा कि लहसुन आपको ज़रूर ऐड करना है, लेकिन पाँच से छः कलियाँ ही आपको इसकी यूज़ करनी है। लहसुन आपके बालों की जड़ों की, रोम की अच्छे से सफाई करता है, उन्हें मजबूती देता है, स्कैल्प में गंदगी इकट्ठा नहीं होने देता, जिससे बालों का झड़ना रुक जाता है, बाल तेजी से लंबे घने होते हैं, डैंड्रफ की प्रॉब्लम नहीं रहती है इससे। गंजेपन की शिकायत है तो वहाँ पे भी नए बाल उगाता है तेजी से।
दोस्तों, प्याज और लहसुन को छीलने के बाद अब हम इसको अच्छे से धो लेंगे और साफ कपड़े से इसको पोंछ लेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने लहसुन और प्याज को धोकर अच्छे से साफ कपड़े से पोंछ लिया है, तो अब हम इसको प्याज को रफली चॉप कर लेंगे।
क्योंकि हमें इसे पीसना है इसलिए मैंने यहाँ पे मिक्सी जार लिया है। मिक्सी जार में हम डायरेक्ट इसको काट लेंगे, अलग से बोल लेने की ज़रूरत नहीं है आपको। वैसे तो दोस्तों प्याज के तेल को बनाने के अलग अलग तरीके हैं, लेकिन आज जिस तरीके से मैं आपको बना के बता रही हूँ, अगर आप उस तरीके से लगाते हैं तो बहुत जल्द ही आपको काफ़ी बढ़िया और काफ़ी असरदार रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और जो लहसुन है इसको भी हम इसी में डाल देते हैं और बिना पानी डाले आपको इसको पीसना है, पानी ज़रा सा भी नहीं डालना क्योंकि प्याज का अपना बहुत रस होता है, पीसने के लिए बिल्कुल पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये देखिए गाइस, मैंने इसको बिल्कुल बारीक पीस लिया, आप देख रहे होंगे। तो ये देखिए दोस्तों, मैं इसे थोड़ा आपको पास से दिखा देती हूँ। तो इस तरीके का कुछ आपको दरदरा टेक्सचर देखने को मिलेगा। तो आपको इसके थोड़ा दरदरा पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। तो इस तरीके से प्याज और लहसुन को पीसने के बाद ले लेंगे बड़ा सा बोल और इसमें हम डाल देंगे सारा लहसुन और प्याज का पेस्ट। तो इस पेस्ट को डालने से पहले हम एक सूती कपड़ा ले लेंगे और इसे इस तरीके से बोल के ऊपर रख देंगे। थोड़ा सा हम अंदर की तरफ इसको कपड़े को हाथ से प्रेस कर लेंगे हल्का सा और ये सारा पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद हम इसके रस को निकालेंगे प्याज और लहसुन के। दोस्तों आप लहसुन और प्याज का रस निकालने के लिए छलनी का जो चाय बनाते हैं उसका भी यूज़ कर सकते हैं, तो आप हाथ से भी निचोड़ सकते हैं, लेकिन ये तरीका सबसे बेस्ट है, अच्छे से निकल जाता है सारा रस। तो इसका रस निकालने के लिए हम कपड़े को इस तरीके से हाथ में पकड़ लेंगे और ये देखिए नीचे पहले से ही रस आ रहा है, कटोरी में कितना सारा रस आ गया डालते ही। और इसको हम अच्छे से निचोड़ लेंगे, बिल्कुल दबा दबा के सारा रस हम निकाल देंगे, बिल्कुल ज़रा भी रस हम इसमें नहीं छोड़ेंगे। तो हाथों से अच्छे से दबा दबा के आपको इसका सारा रस निकाल लेना है। दोस्तों प्याज के रस में ना ऐसे कई सारे ढेरों एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जिससे बालों की ग्रोथ तेजी से होती है। सफ़ेद बाल हैं तो वो बहुत जल्दी काले होने लगते हैं, बालों की मोटाई को तेजी से बढ़ाता है ये। गंजे सिर में तेजी से नए बाल उगाने के लिए रेमेडी काफ़ी असरदार है, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आते हैं इसके। प्याज का तेल लगाने से बालों में फिर से उगने की जो रफ्तार होती है बालों की वो तेजी से बढ़ने लगती है। प्याज में भरपूर मात्रा में सल्फर पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, सल्फर की मात्रा प्याज में सबसे अधिक पाई जाती है, जिसके कारण बालों का टूटना तुरंत बंद हो जाता है। दो मुँह बालों की समस्या है तो वो भी दूर हो जाती है, पतले बालों की या सफ़ेद बालों की या फिर डैंड्रफ, गंजापन, सभी समस्याओं में ये आपको एक साथ जल्द ही निजात दिलाने में सबसे बेस्ट रेमेडी है।
ये देखिए दोस्तों, प्याज और लहसुन का जो रस हमने निकाला है वो कितनी अच्छी खासी मात्रा में निकल चुका है। आप क्लियरली देख रहे होंगे काफ़ी अच्छी खासी मात्रा में प्याज का रस हमें निकल कर मिला है। तो ये देखिए दोस्तों, कपड़े में जो ये प्याज का छुरा बचा है इसमें से हमने अच्छे से रस निकाला है, बिल्कुल ज़रा भी रस इसमें दिख नहीं रहा है। तो अब आप इस प्याज के और लहसुन का जो चूरा है इसको आप चाहे तो डिस्कार्ड कर लीजिए, चाहे तो अगर आप सब्ज़ी बना रहे हैं तो इसमें डालकर इसका यूज़ कर सकते हैं। प्याज का रस निकालने के बाद दोस्तों अब इसका हम तेल बनाएंगे। तेल बनाने के लिए हमें चाहिए होगा इसके लिए तेल। तो तेल हमने यहाँ पे लिया है गोले का। तो ये गोले का तेल आपको लेना है, कोई भी आप तेल ले सकते हैं, कोई भी ब्रांड का, जो भी आपको सूट करता है, हंड्रेड परसेंट प्योर होना चाहिए। तो 200 सौ एम एल करीब हमने यहाँ पे तेल लिया है, आप क्लियरली देख रहे होंगे यहाँ पे 200 सौ एम एल लिखा है। तो 200 सौ एम एल हमने तेल लिया इसे बनाने के लिए। तो सब चीज़ की तैयारी हमने कर ली है और अब हम तेल बनाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं तेल बनाने के लिए एक कढ़ाई ले रही हूँ और आप देख रहे होंगे अभी हमने गैस को ऑन बिल्कुल भी नहीं किया है। तो यहाँ पे मैंने Lohe ki Kadai रख दी है गैस के ऊपर।
वैसे तो दोस्तों इस तेल को बनाने के लिए आप कोई भी बर्तन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन Lohe ki Kadai अगर आप यूज़ करते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि दोस्तों Lohe ki Kadai काफ़ी अच्छी होती है। जो भी आप इसमें बनाते हैं, चाहे वो खाने की चीज़ हो, चाहे कोई तेल वगैरह बना रहे हैं या मेहंदी वगैरह भिगा रहे हैं, एक तो ये काफ़ी सारी चीज़ों में काम आ जाती है। दूसरा दूसरा जो भी चीज़ आप इस Lohe ki Kadai में बनाते हैं तो जो भी पोषक तत्व होते हैं Lohe ki Kadai में, आयरन यानी लोह तत्व हमें मिल जाता है, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
जैसे कि
तो कढ़ाई में हम सारा गोले का तेल डाल देंगे। दोस्तों गोले का तेल बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। ये आपके बालों को गहराई से कंडीशन करके बालों को बेहद कोमल और मुलायम बनाता है। काफ़ी लाइट वेटेड होता है ये, बालों में ईजिली अप्लाई हो जाता है, लग जाता है पूरी तरह से, और बालों में लगाने पर काफ़ी हल्का भी लगता है, ये ज़रा भी भारी नहीं लगता है। तो बेहद हल्का होता है, पोषण से भरा ये नारियल का तेल बालों को अंदर से पूरा पोषण देकर उनको मजबूत बनाता है, चमकदार बनाता है। बाल इससे काफ़ी लंबे बनते हैं, घने होते हैं और नारियल का तेल का इस्तेमाल काफ़ी लंबे समय से होता चला आ रहा है। तो दोस्तों अब हम इसमें डाल देंगे ये प्याज का रस जो हमने थोड़ी देर पहले अभी निकाला था। और अभी मैंने गैस को बिल्कुल भी ऑन नहीं किया, गैस को बिल्कुल भी ऑन नहीं करना है। अच्छे से इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसके बाद ही हम गैस को ऑन करेंगे। इससे पहले गैस ऑन करने की गलती मत करना। तो गैस को मैंने बिल्कुल भी ऑन नहीं किया, इसको पहले अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। दोस्तों प्याज के रस में हमारे बालों को भरपूर मात्रा में पोषण मिलता है, क्योंकि इसमें सल्फर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें काफ़ी मात्रा में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, कई प्रकार के मिनरल्स, कई प्रकार के विटामिन जैसे कि vitamin A, vitamin C, vitamin E और बी कॉम्प्लेक्स, एंटी इन्फ्लेमेटरी और भी कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्वस्थ बालों के लिए बेहद ज़रूरी है। ये सारे पोषक तत्व मिलकर hair fall यानी कि बाल झड़ने जैसी भयानक प्रॉब्लम को हंड्रेड परसेंट तुरंत रोकते हैं। हेयर डैमेज से जुड़ी सभी समस्याओं को ये ठीक करते हैं। हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाते हैं, जिसके कारण हमारे स्कैल्प से निकलने वाले बाल भी हेल्दी होते हैं। ये हमारे बालों के नेचुरल पीएच लेवल को मेंटेन करते हैं, बाल सफ़ेद होने से रोकते हैं और उन्हें काला करते हैं। तो दोस्तों प्याज के रस को हमने तेल में अच्छे से मिक्स कर लिया है और अच्छे से मिक्स करने का रीज़न यही था कि जब आप गैस को ऑन करेंगे तो इसमें से चटचट की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो गैस को हमने ऑन कर लिया, बिल्कुल लो फ्लेम में हम इसे रखेंगे और इसको चलाते हुए हम इसको पकाएंगे। कम से कम हमें इसे पकाने में आधा घंटा लग जाएगा, क्योंकि हम लो फ्लेम में पका रहे हैं। बिल्कुल भी इसमें प्याज का जो कच्चापन होता है वो इसमें नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल पानी सूख जाने तक हम इसको पकाएंगे। अगर प्याज का कच्चापन इसमें रह जाएगा तो ये जल्दी ख़राब हो सकता है, तो इसे हमें इसे पकाना बहुत अच्छे से है। इसके लिए हमें गैस की आंच को बिल्कुल लो फ्लेम में रखना है। आप देख रहे होंगे क्लियरली कि गैस की आंच को हमने बिल्कुल लो फ्लेम में रखा है। बस ऐसे ही कम आंच में इसको हमें पकाते रहना है, चलाते रहना है। और प्याज का जब ये रस सूख जाएगा, इसमें मतलब बिल्कुल तेल ही तेल नज़र आना चाहिए, तब समझ जाइए आपका जो तेल है वो बनकर रेडी हो चुका है। तो हम इसे इसी तरीके से चलाते रहेंगे, बीच बीच में चेक करते रहेंगे, क्योंकि दोस्तों अभी हमने इसमें प्याज का रस डाला तो ये इस तरह का दिख रहा है। जैसे जैसे पकता रहेगा वैसे वैसे इसका कलर भी चेंज होता जाएगा। दोस्तों अगर आप लंबे बाल का शौक रखते हैं तो प्याज का तेल आपको ज़रूर लगाना चाहिए, काफ़ी असरदार है इसके लिए। इससे बालों की लंबाई तेज़ी से बढ़ती है, गंजापन तो अगर रहता है तो तेज़ी से नए बाल उगाता है। बालों की ग्रोथ बढ़ाने के लिए या सफ़ेद बालों को काला करने के लिए, बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए या डैंड्रफ को दूर करने के लिए प्याज का तेल सबसे सस्ता, सबसे बढ़िया रामबाण देसी नुस्खा है।
जिससे बाल मजबूत बनते हैं, ग्रोथ भी जल्दी होती है और आपके बालों में कंडीशनर की तरह भी काम करता है। जैसे कि ये तेल बालों में लगाने से बाल बेहद मुलायम, चमकदार, रेशमी बनते हैं। तो प्याज के तेल से आपको ढेरों फायदे मिलते हैं।
तो आप साधारण से तेल में प्याज का, लहसुन का रस मिलाकर अपने बालों के लिए खास तेल बना सकते हैं। प्योर Homemade Onion oil घर पर बना सकते हैं बहुत ही आसानी से।
तो दोस्तों आप देख रहे होंगे इसका कलर धीरे धीरे चेंज होता जा रहा है। दोस्तों इस तेल को बनाने में थोड़ी मेहनत तो लगती है, थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, बट जो रिजल्ट आएगा ना इस तेल का वो बहुत अच्छा आएगा आपके बालों में। प्याज का रस डाला था तो ये इस तरीके से दिख रहा है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे पकता जाएगा प्याज का रस इसमें से बिल्कुल सूख जाएगा, प्याज का रस तेल में बिल्कुल समा जाएगा, जिसकी वजह से आपको ये तेल दिखना चाहिए, प्याज का रस इसमें बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए। तो यही निशानी होगी हमारे तेल के पकने की। तो अभी जब तक ये ऐसा दिख रहा है तब तक हम इसको चलाते रहेंगे इसी तरीके से, लगातार हमें बीच बीच में से चलाते रहना है और लो फ्लेम में ध्यान रखिएगा, गैस को बिल्कुल लो फ्लेम में रखना है।
दोस्तों आजकल धूल मिट्टी, प्रदूषण, बालों पर तरह तरह के केमिकल से भरे प्रोडक्ट्स के ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने से बाल अपनी चमक खोने लगते हैं, बाल बेजान होकर टूटने लगते हैं। इसलिए दोस्तों ज़रूरी है कि आप अपने बालों पर समय रहते ही ध्यान दें। दोस्तों बढ़ती उम्र में बाल तो सफ़ेद होने लगते हैं, लेकिन आजकल तो छोटे बच्चों में भी पतले बाल, सफ़ेद बालों की समस्या देखी जा रही है, उनके बाल असमय सफ़ेद हो रहे हैं। तो ऐसे में आप उन्हें प्याज से बना ये तेल लगा सकते हैं।
तो दोस्तों करीब पंद्रह मिनट हो चुके हैं इसी तरीके से पकाते हुए। आप देख रहे होंगे क्लियरली कि हमारा जो तेल है उसका कलर काफ़ी हद तक चेंज हो गया है, मतलब काफ़ी हद तक सूख गया है प्याज का जो रस है। तो अभी हमें इसे बंद नहीं करना है गैस को, अभी थोड़ा हमें इसे और पकाना है क्योंकि ये अभी दिख रहा है इसमें मुझे प्याज का रस। तो इसे मैं इसी तरीके से लगातार चलाती रहूँगी। कम करीब मैंने जैसे कि कहा कि आधे घंटे तक इसको पकाना है, तो जब तक इसका रस पूरी तरह से सूख नहीं जाता तब तक मैं इसे इसी तरीके से पकाते रहेंगे।
तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, गैस को हमें लो फ्लेम में रखना है, जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं।
तो दोस्तों तेल को पकाते पकाते हमें करीब आधा घंटा हो गया है। लो फ्लेम में हमें इसे पकाया है। तो आप देख रहे होंगे इसका कलर पूरी तरह से चेंज हो गया है, प्याज का रस तेल में अच्छे से समा चुका है और बिल्कुल तेल ही तेल दिख रहा है, इसमें रस कहीं भी ज़रा भी नहीं दिख रहा है। तो हमारा Onion oil बनकर रेडी है। ये हमारा Onion oil एकदम प्योर है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना है। इसमें आपने देखा कोई आर्टिफिशियल फ्रेगनेंसेज या फिर केमिकल इसमें नहीं है और बेहद सस्ता है, बहुत ही बढ़िया है क्योंकि ये एकदम प्योर है। मार्केट में आपको ये Onion oil पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये या इससे कई ज़्यादा भी दामों पर आपको मिल सकता है। तो दोस्तों गैस को हम बंद कर चुके हैं। आप अपने घर में प्योर Onion oil इस तरह से बना सकते हैं और इसके ढेरों लाभ उठा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों ये Lohe ki Kadai में हमने इसे बनाया है, Lohe ki Kadai काफ़ी देर तक गर्म रहती है तो इसे हम पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। और देख रहे होंगे आप जिस तरह से तेल इसमें अभी भी उबल रहा है, तो Lohe ki Kadai, गैस तो आपने देखा हम बंद कर चुके हैं, तो Lohe ki Kadai है, गर्म होता है लोहा बहुत देर तक, तो थोड़ी देर तक ये इसी तरीके से इसमें खलता हुआ रहेगा ये एक दो मिनट तक, और उसके बाद ये बिल्कुल ही थोड़ी देर में ये ठंडा हो जाएगा। तो जब तक ये ठंडा नहीं हो जाता तब तक हम इसको ऐसे ही रहने देंगे यहाँ पर, और जब ठंडा हो जाएगा तो फिर हम एयर टाइट कंटेनर में रख लेंगे। तो फिलहाल हम इसको ऐसे ही ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, तेल हमारा पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। मैं इसमें हाथ लगा रही हूँ तो मैं इसे अच्छे से छू पा रही हूँ, तो इसका मतलब तेल हमारा बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। और ये ठंडा होने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो अब हम इसे थोड़ा सा चम्मच की हेल्प से इसे हिला लेंगे, इस तरीके से मिक्स कर देंगे। और अब ले लेंगे हम ये इस तरीके का कंटेनर ले लेंगे। मेरे पास प्लास्टिक का कंटेनर है तो मैं ये ले रही हूँ। आप चाहे तो कांच के कंटेनर में रख सकते हैं, कोई भी कंटेनर हो आप उसमें रख सकते हैं। कांच का कंटेनर वैसे बेस्ट रहता है।
तो अभी मेरे पास कांच का कोई खाली कंटेनर है नहीं, उसमें मैंने तरह तरह के जो अलग अलग तेल होते हैं वो बना के रखे हुए हैं। कुछ की रेमेडीज़ तो मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ और कुछ की मैं आने वाले टाइम पे करूँगी। तो फिलहाल मेरे पास ये कंटेनर है प्लास्टिक का, तो इसमें मैंने ये तेल रख दिया। तो तेल को हम छान लेंगे इस तरीके से।
तो दोस्तों बनकर तैयार है हमारा प्योर Homemade Onion oil, प्याज का तेल, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे बालों के लिए, क्योंकि इसमें प्याज का रस है, लहसुन का रस है और नारियल तेल है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसे नियमित रूप से लगाते हैं तो ये आपके बालों में काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगा। अगर हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो आप इसे हफ्ते में तीन बार लगाएं। अगर गंजेपन की शिकायत है तो आप इसे पंद्रह दिन लगातार अपने सिर में रुई की हेल्प से लगाइए। अच्छे से तेल आपकी जड़ों में जाना चाहिए। और नेक्स्ट डे आपको अपना सिर धो लेना है किसी बढ़िया शैम्पू से। तो ये है हमारा प्याज का तेल और उसके ढेरों फ़ायदे। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो, पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.